जैसा कि आप सभी को पता होगा, आज के डेट में इंडियन ऑयल की तरफ से जो वैकेंसी आया था ITI स्टूडेंट्स के लिए टेक्निकल अटेंडेंट पोस्ट के लिए, उसका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया गया है। तो गाइस, आप सभी को एग्ज़ाम देने से पहले उसमें जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है उसको जानना बहुत ही ज़रूरी है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें मेंशन है। जो आप लोग का एस पी पी टी टेस्ट है उसके बारे में जानना ज़रूरी है, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है, सारा चीज़ आप लोग को इस वीडियो में मैं बताऊंगा। बस आप लोग थोड़ा सा धैर्य बना के वीडियो देखिएगा, क्योंकि अगर आप लोग अगर ऐसे ही एग्जाम देने चले जाइएगा तो आप लोग को वापस आना पड़ सकता है। तो बस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखिएगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है और क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट बातें बताया गया है एडमिट कार्ड में। तो सबसे पहले जितने भी कैंडिडेट चैनल पर पहली बार देख रहे होंगे, सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिएगा। तो देखिए, एडमिट कार्ड और आ, मतलब कि इसका प्रीवियस पेपर आप लोग मेरे वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, एडमिट कार्ड डाउनलोड होने में बहुत सारे कैंडिडेट को प्रॉब्लम भी हो रहा है, तो अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। अगर किन्हीं का नहीं शो कर रहा है तो आप लोग वो रेगुलरली चेक कीजिएगा। अगर कोई भी और भी दिक्कत हो तो आप लोग इंडियन ऑयल को मेल कीजिए, आप लोग ईमेल पे जाके इंडियन ऑयल को। तो अब देखिए, एडमिट कार्ड आप लोग मेरे वेबसाइट से आकर डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे एडमिट कार्ड का आप लोग का लिंक मिल जाएगा, IOCL technical attendant admit card 2022। और साथ ही प्रीवियस पेपर आप लोग को यहाँ पे मेरे वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, एन एफ एल सॉरी जो आप लोग का यहाँ पे देख रहे हैं IOCL technical attendant question paper, यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलिए मैं आप लोग को ले चलता हूँ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन पे जो एडमिट कार्ड में मेंशन है, आप सभी को जानना जरूरी है। तो गाइज़, ये है एडमिट कार्ड और यहाँ पे नीचे में इंस्ट्रक्शन दिया है। आप सभी को पता ही होगा इसका एग्ज़ाम जो हो रहा है वो ऑफलाइन मोड में हो रहा है और आप लोग का पेपर 27 मार्च को यहाँ पे टेंटेटिव यहाँ पे बताया गया है, यानी कि 27 मार्च को आप लोग का पेपर होगा। अब देखिए, यहाँ पे आप लोग को एग्जामिनेशन एंट्रेंस में प्रवेश करने के लिए कोई एक वैलिड डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा। यहाँ पे 5 नंबर में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे कि आप लोग का आधार कार्ड हो गया या पैन कार्ड हो गया या ड्राइविंग लाइसेंस हो गया या वोटर आईडी कार्ड हो गया या पासपोर्ट हो गया, ये सभी किन्हीं एक आप लोग लेके जा सकते हैं आप लोग को आ, मतलब कि एंट्रेंस एग्ज़ाम में प्रवेश के लिए। अब देखिए, यहाँ पे साथ ही साथ आप लोग को सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट भी लेके जाना है, क्योंकि इसका अगले ही दिन यानी कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन में मैं दिखाऊंगा, अगले ही दिन इसका एक और पेपर होगा। जो कैंडिडेट जिनका रिटन टेस्ट निकल जाता है उनका टेस्ट जो होगा वो होगा S P P T test. इसको हम लोग मतलब इसका शॉर्ट में बोला गया है, लेकिन इसका नाम क्या होता है, पूरा नाम Skill proficiency physically test, physical test. देखिए इसको तो हम लोग नॉर्मली बोल सकते हैं ITI की भाषा में स्किल टेस्ट बोल सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली आप लोग जिस ट्रेड से आप लोग पास कीजिएगा उस ट्रेड से आप लोग को प्रैक्टिकल के क्वेश्चन रहेगा। हर तरीके से स्किल टेस्ट लिया जा सकता है। कहीं पे आप लोग को मशीन चलाने के लिए भी बोल सकता है, या कहीं पे टूल्स का नाम आप लोग को पूछ सकता है, उसके बारे में पूछ सकता है कि ये ये टूल्स कैसे वर्क करता है। जैसे मान लेते हैं कोई इलेक्ट्रीशियन से रिलेटेड है तो बोल देगा कि मल्टीमीटर का कनेक्शन करके वोल्टेज माप दीजिए, या मल्टीमीटर दिखा के पूछेगा कि इसको कैसे सीरीज में जोड़ते हैं, पैरेलल में जोड़ते हैं एम्पियर मीटर को या वोल्ट मीटर को। तो उस तरीके से आप लोग का जो S S S P P T test होगा ये होगा, और ये एज पर एडवर्टीजमेंट के अनुसार अगले ही दिन आयोजित होगा। तो ये देखिए एस पी पी टी टेस्ट में आप लोग का जो होगा वो प्रैक्टिकल टेस्ट होगा। ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है, मेरिट आपका सिर्फ रिटन टेस्ट पे ही बनेगा। लेकिन जो S P P T test में है इसमें एंट्रेंस पाने के लिए जो candidate written test exam pass कर पाएंगे उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है। कौन कौन सा डॉक्यूमेंट है इसमें मेंशन किया गया है, मैं अभी आप लोग को बताऊंगा, तो ध्यान देना है। सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है, ध्यान से अपना मतलब कि ख्याल रख के लेके जाइएगा। ये नहीं हो कि आप लोग मतलब कि उसको एकदम अच्छे से लेके जाइए, जहाँ भी सेंटर है आपका सभी एक साथ लेके जाइएगा, कोई आप मतलब कि ध्यान इधर उधर ना हो। कोई भी डॉक्यूमेंट के वाली बात होती है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोग को लेके जाना है। अब देखिए बहुत सारे कैंडिडेट होंगे कि जिनका मतलब कि तैयारी नहीं होगा या कुछ उस तरीके से कॉन्फिडेंस पहले बार एग्जाम देखने जा रहे हैं, तो वो लोग जिनका मान लेते हैं कि कॉन्फिडेंस ज़्यादा है कि ठीक है भैया मेरा सिलेक्शन हो सकता है, तो वो लोग तो ज़रूर डॉक्यूमेंट लेके जाएंगे। लेकिन डॉक्यूमेंट सभी को लेके जाना है। यहाँ पे एडमिट मतलब कि एडमिट कार्ड में यहाँ पे मेंशन है, क्योंकि अगर आपका रिटन टेस्ट फिर क्लियर हो जाएगा, अगर आप लोग डॉक्यूमेंट लेके नहीं जाइएगा तो फिर आप लोग को बैक आना पड़ेगा, कोई फ़ायदा नहीं रहेगा आपको, आप लोग परेशानी में पड़ जाइएगा। तो देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है, और साथ ही साथ कोई वैलिड डॉक्यूमेंट मैंने जैसे कि यहाँ पे मेंशन किया गया वो लेके जाना है। तो देखिए यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसेस आप सभी को पता ही होगा, टोटल नब्बे मिनट का ड्यूरेशन होगा। यहाँ पे कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आ, चार आप लोग का ऑप्शन रहेगा। तो देखिए यहाँ पे सत्रह नव, और देखिए आप लोग का जो रिजल्ट होगा रिटन टेस्ट का, ये आप लोग को इवनिंग में ही आप लोग को यहाँ पे पता चल जाएगा, और साथ ही साथ एसएमएस के थ्रू भी पता चल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे immediately time of declaration of result of written test shall be announced in examination hall immediately after the test is over. The result shall be published in the IOCL website in इतना। इस पे पब्लिश कर दिया जाएगा, मैं अपने वेबसाइट पे भी डाल दूंगा। तो ये एग्जाम आपका ख़त्म होगा सत्ताईस को, सत्ताईस को इवनिंग में ही आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा एज़ पर एडमिट कार्ड जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है वो। अब देखिए जैसे कि मैंने बताया कि जो आप लोग को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है, जिनका रिटर्न एग्जामिनेशन क्लियर होगा उनको S S S P P T में बैठना होगा, तो इनको सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट देना होगा। जैसे कि यहाँ पे अगर आपका ITI सेमेस्टर है तो सेमेस्टर वाला लेके जाना होगा, मार्कशीट प्लस सर्टिफिकेट। ईयरली है तो ईयरली वाला लेके जाइएगा। देन आप लोग का मैट्रिक का सर्टिफिकेट हो गया, मार्कशीट हो गया, कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, जो भी कास्ट से आप बिलोंग करते हैं। देन आप लोग का यहाँ पे जो देख सकते हैं ये सभी डॉक्यूमेंट आप लोग सेल्फ अटेस्टेड, साथ ही साथ आप लोग का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं without original document candidate shall not allowed to the appear in S P P T test, यानी कि बगैर ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के आप लोग को एस पी पी टी टेस्ट में नहीं बैठने दिया जाएगा। तो यहाँ से साफ साफ क्लियर आप लोग ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है। अगर आपका रिटन टेस्ट क्लियर होता है तो नेक्स्ट स्टेज में बैठने के लिए आप लोग ओरिजिनल डॉक्यूमेंट शो करना होगा एस पी पी टी में। और एस पी पी टी जो होता है वो नॉर्मली मैंने बताया कि आप लोग का एक स्किल टेस्ट होता है, आपके ट्रेड के अनुसार क्वेश्चन रहेगा। ये नॉर्मली क्वालिफाइंग नेचर रहता है, मेरिट लिस्ट आप लोग का ट्रेड पे ही बनेगा। तो प्रीवियस पेपर आप लोग देख लीजिए कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आता है। मैं भी नोटिफिकेशन पे भी ले चलूँगा, वहाँ पे भी मैं दिखाऊंगा कि मतलब कि आ, क्या क्या आएगा। चलिए मैं इसमें जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन था मैं बता ही दिया हूँ। अब चलिए मैं बता देता हूँ नोटिफिकेशन में कहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन रहता है। तो गाइज़ ये है नोटिफिकेशन, और लगभग अगर सीट जोड़िएगा तो सेवेंटी फाइव प्लस ही सीट है IT student के लिए, बोल सकते हैं। अच्छा अच्छा मतलब अच्छा सीट है। अब जिस अनुसार जो अभी समय चल रहा है उसके अनुसार तो बोल ही सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस आप सभी को पता ही होगा, लेकिन मैं फिर भी एक बार बता देता हूँ। एस पी पी टी जो है वो आप लोग को क्वालिफाइंग नेचर है, ये मैंने बताया ही हूँ। पाँच गुना कैंडिडेट को ये एस पी पी टी में बुलाएंगे, ठीक है। एस पी पी टी सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है और अगले ही दिन आप लोग का हो जाएगा। और देखिए ITI स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। नब्बे मिनट का पेपर होगा, सेवेंटी फाइव क्वेश्चन जो रहेगा आप लोग का वो ट्रेड से रहेगा। जैसे कि इसमें ट्रेड में इन्होंने देखिए मिक्स पूछता है, ये डिपार्टमेंट जो है ना इलेक्ट्रीशियन और फिटर से ज़्यादा क्वेश्चन रहता है और साइंस का भी क्वेश्चन रहता है। सेवेंटी फाइव में आप लोग का तीन पोर्शन आ जाता है, इलेक्ट्रीशियन से भी पूछेगा, फिटर से भी पूछेगा, मतलब ट्रेड से सभी ट्रेड से पूछेगा, लेकिन ज़्यादा मैक्सिमम क्वेश्चन इलेक्ट्रीशियन और फिटर और जनरल साइंस से रहता है सेवेंटी फाइव वाले पोर्शन में। देन ट्वेंटी फाइव आप लोग का नॉन टेक्निकल रहेगा, जिसमें general aptitude, reasoning, general English, numerical aptitude, G K. तो मैं बोलूँगा प्रीवियस पेपर देख लीजिए तो आप लोग को समझ में आ जाएगा, आइडिया मिल जाएगा। और जैसे कि मैंने बताया कि एस पी पी टी टेस्ट आप लोग वही है, यहाँ पे देख सकते हैं हैंडल या ऑपरेट द टूल्स या equipment of respective engineering of short list ये यही वही चीज़ है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। और देखिए मैंने बताया कि ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर है। तो गाइज़ ये है। और देखिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन में नीचे में भी दिया गया है कि अगले दिन ही मतलब कि आप लोग का हो जाएगा। यहाँ पे देखिए लिखा गया है यहाँ पे।
देखिए मैंने पहले ही बताया कि ये इवनिंग में ही आप लोग को रिजल्ट दे देगा सेम डे में। आप लोग यहाँ पे ये तीन नंबर वाला में पढ़ सकते हैं यहाँ पे। और आप सभी को ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेके जाना है, मैंने पहले ही बता दिया हूँ। तो गाइज़ जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन था मैं आप लोग को बता ही दिया हूँ, और कुछ इसमें पॉइंट हमको नहीं लग रहा है छूटा है। बाद बाकी आप लोग कमेंट कीजिएगा कुछ भी डाउट है। अब देखिए डॉक्यूमेंट वाली बात है तो आप लोग पूरे ध्यान से लेके जाइएगा, कोई इधर उधर नहीं कीजिएगा, ठीक है। और अपना मतलब कि कोई साथ में है तो कांटेक्ट भी कर लीजिए। मेरा Telegram ग्रुप है जो एक, एक ओपन वाला है, एक तो उसमें चैट नहीं होता है, एक ओपन वाला में है तो आप लोग चैट कर लीजिए आपस में कहाँ कहाँ लेके जाना है। और ग्रुप में भी आप लोग कमेंट मतलब यूट्यूब वाले में कमेंट करके आप लोग पूछ लीजिए, साथ में जुड़ जाइए, जो कैंडिडेट है नंबर आपस में आदान प्रदान कर लीजिए, चूँकि साथ में जाइएगा तो मतलब कि होगा ना डॉक्यूमेंट मान लेते किसी को कोई दिक्कत होगा तो एक दोनों साथ में रहिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। तो बस यही था आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट गाइस, और आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए, आप लोग का इसमें सिलेक्शन हो जाता है तो बहुत ही अच्छा खासा डिपार्टमेंट है, बहुत ही अच्छा सैलरी मिलता है, बहुत फैसिलिटी इस डिपार्टमेंट में मिलता है और one of the best government job है आप लोग का ITI का पीएसयू का। तो बस यही था आप लोग के लिए एक इंपॉर्टेंट वीडियो। तो जो कैंडिडेट एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड किए हैं आप लोग रेगुलरली चेक करते रहिए, कोई भी डाउट है आप लोग IOCL को मेल कीजिए, अभी टाइम है, उनके तरफ से रिप्लाई बिल्कुल आ सकता है। तो यही था आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो, धन्यवाद।